Hello everyone, welcome to my channel. तो आज की इस वीडियो में हम पुरानी जर्सी में से अंगूठे वाले मोजे बनाना सिखाएंगे। तो चलिए इसको किस तरह से बनाते हैं। तो यहाँ पर हमारी ये जर्सी है, तो इसी में से हम क्या करेंगे, दो पार्ट कटिंग करेंगे। और दोस्तों अगर आपके भी घर पर पुरानी जर्सी या स्वेटर पड़े हुए हैं तो दोस्तों आप लोग ज़रूर ट्राई करके देखना कि किस तरह से अंगूठे वाले मोजे बनाते हैं, ठीक है। तो आप लोग वीडियो का अंत तक ज़रूर देखें, इससे आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा कि हमने किस तरह से अंगूठे वाले मोजे बनाए हैं। और आप लोग इस वीडियो को लाइक भी कर देना, क्योंकि आप लोग लाइक करना भूल जाते हो। तो दोस्तों प्लीज़ इस वीडियो को ज़रूर लाइक कर देना। तो यहाँ पर देखिए मैंने एक पार्ट कटिंग कर लिया है। यहाँ पर हम क्या करेंगे, जो हमारी मोजे की लंबाई है वो दस इंच रखेंगे। लंबाई हमें इस तरह से लेनी होती है कि अगर आपके पैर की लंबाई नौ इंच है तो आपको एक इंच बढ़ा के लेना है, ठीक है। तो यहाँ पर हम दस इंच की कटिंग करेंगे। और अगर आपके पैर की जो चौड़ाई है वो सात इंच है तो आपको आठ इंच लेना है, और आठ इंच है तो आपको नौ इंच लेना है। चौड़ाई भी आपको एक इंच ज़्यादा लेनी होती है। तो यहाँ पर देखिए मैंने चौड़ाई ली है इसकी आठ इंच। तो अब हम क्या करेंगे, इसी के बराबर दूसरा पार्ट कटिंग करेंगे, ठीक है। तो आप लोग देख सकते हैं हमने इस तरह से दो पार्ट कटिंग कर लिए हैं एक बराबर। अब हम यहाँ पर इसको उल्टी तरफ से रखेंगे, ठीक है। जो पार्ट की सीधी साइड है वो हमने अंदर की तरफ रखी है। तो दोनों पार्ट को हमें इस तरह से एक बराबर रखना है। फिर हम यहाँ पर निशान लगाएंगे, पाँच इंच पर हमें निशान लगाना है। इसमें भी हमें पाँच इंच पर निशान लगाना है। और यहाँ पर हमें आधा इंच का मार्जिन छोड़ के निशान लगाना है। दोनों पार्ट में हमें निशान लगा देना है, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, पाँच इंच तक यहाँ पर सिलाई लगाएंगे और सिलाई यहाँ पर हमें डबल लगानी है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं हमने इस तरह से सिलाई को लगा लिया है। फिर हम क्या करेंगे, जहाँ पर हमारी ओपन साइड है वहाँ पर हमें इस तरह से फोल्ड करके सिलाई लगानी है। जिस तरह से हम सूट में चाक सिलते हैं उसी तरीके से लगानी है, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं हमने सिलाई को लगा लिया है। अब हम यहाँ पर इसको बी सेंटर पर रखेंगे और यहाँ पर हम अंगूठे और उंगली का निशान लगाएंगे इस तरह से।
तो हमने निशान लगा दिया है। अब हम यहाँ पर इसी निशान के ऊपर सिलाई लगाएंगे। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं हमने सिलाई को लगा लिया है। तो अब हम क्या करेंगे, बीच में कटिंग करेंगे। यहाँ पर हमारी सिलाई अच्छे से नहीं दिख रही है तो हम क्या करेंगे, उल्टी तरफ से कटिंग करेंगे, ठीक है। और कटिंग हमें इस तरह से करनी है कि जो हमारी सिलाई है वो ना कटे। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं हमने कटिंग कर दिया है। अब हम यहाँ पर इसको बराबर करेंगे और यहाँ पर हमें इस तरह से सिलाई लगानी है। आधा इंच का मार्जिन छोड़ के हमें सिलाई लगानी है। नीचे से हमें हल्की सी गुलाई कर देना है। तो यहाँ पर हमने इस तरह से सिलाई को लगा लिया है और एक मोजा हमारा सिलकर तैयार हो गया है। सेम इसी तरीके से हमने दूसरा मोजा तैयार करा है। और मोजे बनाते वक्त हमें यहाँ पर एक बात का ध्यान रखना है कि जो हमारे अंगूठे हैं वो आमने सामने ही आने चाहिए, ठीक है। तो देखिए इस तरह से हमने पहन के भी आप लोगों को दिखाए हैं। देखिए कितने सुंदर हमारे मोजे बन के तैयार हुए हैं। तो इसी तरीके से आप भी मोजे बना सकती हैं। अगर आपके घर पर भी पुरानी जर्सी या स्वेटर पड़े हुए हैं तो इसी तरीके से आप भी मोजे बना सकती हैं। तो दोस्तों उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। पसंद आई है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को भी दबा दें जिससे हमारी आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। और मैं मिलती अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। आखिर तक वीडियो देखने के लिए thank you.